जय हिंद साथियों, तो SSC GD constable भर्ती 2022 के ऑनलाइन एग्जामिनेशन 10 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए और अगर आप वैकेंसी को लेकर थोड़ा सा डिमोटिवेट हो रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल 4 लाख वैकेंसी है। तो वैकेंसी को लेकर आप डिमोटिवेट ना होइए, आपको इन 4 लाख कैंडिडेट में अपना नाम लाना होगा। तो I hope आप लोग ला सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे लोग कहेंगे कि 4 लाख वैकेंसी कैसे हो गई, वैकेंसी तो इसमें 45,000 है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे 4 लाख वैकेंसी है। 45,000 तो उनके लिए वैकेंसी है जो फिजिकली फिट नहीं है। आप तो फिजिकली फिट हैं, आपके लिए टोटल यहाँ पर 4 लाख कैंडिडेट में नाम लाना होगा। तो फ्रेंड्स, जो भी लेटेस्ट अपडेट है आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं, आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसे आप बाई करके SSC GD की तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं। इसमें SSC GD का जो भी लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न दिया गया है उसे कवर किया गया है। अभी एसएससी द्वारा जो भी सिलेबस अवेलेबल कराया गया है तो कंप्लीट सिलेबस को इसमें कवर किया गया है। इसे आप बाई कर सकते हैं और इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है, क्योंकि लास्ट टाइम एग्जामिनेशन में प्रैक्टिस ही बेस्ट होता है। तो आप प्रैक्टिस सेट को बाय कर लीजिएगा, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बुक एंड प्रैक्टिस के जरिए आप अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसे आप बाय कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, ये एक न्यूज़ आर्टिकल्स है जिसमें इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी चीज़ें बताई गई हैं, इसकी पेमेंट लेवल। तो आपको वैकेंसी के बारे में शायद पता होगा, वैकेंसी बढ़ाकर इसमें टोटल 45,284 पद कर दिए गए हैं। तो इसी से रिलेटेड इसमें जानकारी दी गई है, यहाँ पर आप इसे अच्छे से रीड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से कॉम्पिटिशन इसमें कम रहने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो इसमें टोटल 45,284 वैकेंसी है और जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए जाएंगे वो इस वैकेंसी का टोटल 8 टाइम कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे, अर्थात 8 गुना कैंडिडेट इसमें बुलाए जाएंगे। तो टोटल यहाँ पर 3,62,272 कैंडिडेट को सेलेक्ट करेंगे। अब देखिए अपना जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट होंगे उन्हें फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पर आपके रिटन एग्जाम का कंपटीशन तो यहीं तक है, अर्थात आपको 3,62,000 कैंडिडेट में जगह बनानी पड़ेगी। तो यहाँ पर हम टोटल बात करें कि आपको रिटन एग्जाम में कितने कैंडिडेट पर फाइट करना पड़ेगा, तो, तो लगभग 10 कैंडिडेट पर ही आपको फाइट करना पड़ेगा। तो ये आपके लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी हो जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आप इसमें अपना नाम ला देते हैं, अर्थात जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, जो रिजल्ट आएगा उसमें अगर आपका नेम आ जाता है और आप फिजिकली फिट है तो आपको कोई बाहर करने वाला नहीं है, क्योंकि इस बार कट ऑफ बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। उसका रीज़न है क्योंकि पिछली बार जो कट ऑफ बढ़ा था उसमें टोटल 12 टाइम कैंडिडेट को बुलाए गए थे, 12 गुना कैंडिडेट बुलाए गए थे। इस बार टोटल कैंडिडेट को कम कर दिया गया है और वैकेंसी ज़्यादा है।
क्योंकि एसएससी का भी मानना है कि आठ कैंडिडेट में केवल एक कैंडिडेट ही फिजिकल को क्लियर कर पाता है। तो अगर आप फिजिकली फिट हैं और अगर आप इसमें अपना नाम ला देते हैं तो आपका सिलेक्शन 100 परसेंट श्योर है। इस बार ज़्यादा मेरिट नहीं बढ़ेगी, ना के बराबर मेरिट बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स, आप ये ना मान के चलिए कि वैकेंसी पैंतालीस हज़ार है। पैंतालीस हज़ार तो उन कैंडिडेट के लिए है जो बिल्कुल फिजिकल को क्लियर नहीं कर पाएंगे, जो रनिंग नहीं कर पाएंगे। तो जो फिजिकली मेडिकली फिट नहीं है उनके लिए वैकेंसी पैंतालीस हज़ार है। किंतु रिटर्न एग्जाम की बात करें तो रिटर्न एग्जाम में टोटल तीन लाख बासठ हज़ार दो सौ बहत्तर वैकेंसी है। तो इस वैकेंसी को आप टारगेट करके चलिए, क्योंकि अगर आप इसमें अपना नाम ला देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। total form की बात करें तो चौवन लाख फॉर्म अप्लाई हुए हैं, किंतु यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड है कि 40 लाख कैंडिडेट इसमें एग्जाम देंगे। 40 लाख तो ये एक एक्सपेक्टेड है, इससे कम भी दे सकते हैं, किंतु ये मैक्सिमम है कि 40 लाख एग्जाम देंगे। तो यहाँ पर दे सकते हैं, इतना सेलेक्ट करेंगे, 40 लाख कैंडिडेट एग्जाम देंगे। तो यहाँ पर जो आपको रिटर्न एग्जाम में फाइट करना पड़ेगा वो केवल 10 कैंडिडेट पर ही फाइट करना पड़ेगा। तो 10 कैंडिडेट को अगर आप रिटर्न एग्जाम में पीछे कर देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आपके मार्क कम भी आ रहे हैं तो आप ज़्यादा डीमोटिवेट ना होइए, क्योंकि पेपर का लेवल इस बार ईजी आने वाला है और आप इसे आसानी से क्लियर कर सकते हैं। तो टाइम मैनेजमेंट का इस बार बहुत बड़ा रोल रहेगा। तो जो कैंडिडेट 60 मिनट में पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेगा, भले ही उन्होंने ज़्यादा स्टडी ना की हो, वो सिलेक्शन ले जाएगा। तो यहाँ पर आप ये ध्यान देंगे, इसको टारगेट लेके चलिए कि इसमें अपना नाम लाना है, क्योंकि अगर आप इसमें नाम ला देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इसके लिए डीमोटिवेट ना होइए। वैकेंसी जो है वो तीन लाख बासठ हज़ार है, इसमें आपको नाम लाना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, ये एक अपडेट था, लेटेस्ट अपडेट था। तो 10 कैंडिडेट पर ही इस बार कंपटीशन रहने वाला है। और यहाँ पर हम बात करते हैं एडमिट कार्ड कब तक आएगा। तो एडमिट कार्ड इसके जो आएंगे वो 10 जनवरी से पहले आएंगे। 1 जनवरी तक सभी के एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। तो वो लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलता रहेगा। बाकी जो भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगा, application status आएगा, एग्जाम डेट, एग्जाम सिटी आएगा, अलग अलग रीजन वाइज आता है, तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करता रहूँगा। आप लोग चैनल पर बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग अपनी तैयारी को करते रहिएगा। बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग ज़्यादा डीमोटिवेट ना होइएगा। तब तक के लिए जय हिंद।